अच्छा जी, अब हम जो है second step of dark reaction पर आ चुके हैं, that is reduction. इससे पहले हमने क्या पढ़ा, कार्बन फिक्सेशन पढ़ा, जिसके रिजल्ट में हमारे पास टू मालिक्यूल ऑफ पीजीए बन चुके थे, आप लोगों ने देखे थे। यहाँ तक तो आप लोग को समझ आ गया है ना, जब अनस्टेबल कंपाउंड थ्री कार्बन का जो है उसमें टूट गया तो पीजीए बन गए। अब सेकंड स्टेप बहुत ही इजी है, हद से ज्यादा इजी है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो पीजीए हमारे पास लास्ट स्टेप में बना था उसमें रिडक्शन हो जाएगा और पीजीएल बन जाएगा। So this is very easy step, this is very very easy step. क्या है, सिंपल आप लोगों ने पढ़े हैं ना, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन तो आप लोग जानते हैं। तो रिडक्शन क्या है, सिंपली पीजीए जो है, पीजीए उसमें रिडक्शन प्रोसेस हो जाएगा और पीजीएल बन जाएगा। अब रिडक्शन कैसे होगा, तो रिडक्शन के लिए हमें NADPH और ATP की जरूरत होती है, और आप लोग को पता है कि NADPH and ATP these both are the products of light reaction. अब light reaction के जो दोनों प्रोडक्ट्स थे, that is NADPH and ATP, जो हमारे पास ये देखो साइटोक्रोम बी कॉम्प्लेक्स और एफ के दरमियान जो बन रहा था और ये लास्ट स्टेप में बन रहा था, तो ये दोनों प्रोडक्ट light reaction के दोनों प्रोडक्ट किस स्टेप में यूज होते हैं, that is reduction. अच्छा जी, आप लोग को अभी से ये बात होनी चाहिए। देखो मैंने आप लोग को बता दिया था कि Dark Reaction जो है, Dark Reaction वो किस चीज पर डिपेंड करता है, वो light reaction के प्रोडक्ट्स पर डिपेंड करता है, light reaction पर डिपेंड करता है। कौन सा स्टेप ऑफ Dark Reaction जो है वो light reaction पर डिपेंड करता है, that is reduction. अच्छा जी, Dark Reaction का second step that is reduction, वो किस चीज पर कम डिपेंड करता है, light reaction के प्रोडक्ट्स पर डिपेंड करता है। क्यों उस पर डिपेंड करता है, क्योंकि NADPH और ATP ये दोनों जो है these both are crucial या they are necessary for the reduction of PGA. PGA में ये रिडक्शन करेंगे और हमारे पास क्या बनाएंगे, PGAL। अच्छा जी, अब इस PGAL के दो और भी नाम है, याद रखने हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। PGAL को हम ग्लाइसर अल्डिहाइड थ्री फास्फेट भी कहते हैं, सही है, और इसको हम जी थ्री पी मालिक्यूल भी कहते हैं, मतलब G three P, G three P, G three P और PGAL और ग्लाइसर अल्डिहाइड थ्री फास्फेट, तीनों नाम याद रखने हैं। ये हमारे पास बनते हैं as a result of reduction. अच्छा जी, ड्यूरिंग रिडक्शन प्रोसेस जो है आप लोगों के पास PGAL के साथ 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 वाटर जो है वो भी बनता है। अच्छा जी, अब हमारे पास light reaction के प्रोडक्ट जो तो NADPH और ATP, ये जब यहाँ पर यूज होते हैं इन रिडक्शन प्रोसेस तो ATP क्या बन जाता है, जब वो यूज हो जाता है ADP बन जाता है, एडेनोसिन डाइफॉस्फेट। और NADPH जो था उसने अपना हाइड्रोजन जो है इसको दिया था फॉर रिडक्शन, क्योंकि इसने जो हाइड्रोजन गेन करनी है, तो ये NADP बन गया, हाइड्रोजन इसने भी लॉस कर दिया। अब ये दोनों जो है, ये दोनों ये क्या करेंगे, ये हमारे पास आ जाएंगे कहां पर, ये आ जाएंगे स्ट्रोमा तक, सॉरी ग्रेना तक, और यहाँ पर जो है दोबारा से यहाँ पर light reaction इनके दरमियान होगा और एटीपी एडीपी से atp दोबारा से बन जाएगा और एनएडीपी भी बन जाएगा। सो ये दोनों जो है दोबारा से light reaction के लिए यहाँ पर तशरीफ लेके आते हैं, क्योंकि अब ये यूज हो चुके हैं, अब ये हमारे किसी काम के नहीं है। तो यहाँ तक ये आप लोग का सारे का सारा रिडक्शन था। अब मैं दोबारा से पूरी का पूरा प्रोसेस रिपीट कर रहा हूँ। देखिए सबसे पहले क्या था, कार्बन फिक्सेशन। कार्बन आ गया हमारे पास स्ट्रोमा के अंदर। ये क्या है, सारे के सारी स्पेस स्ट्रोमा है। ये क्या है, ये ग्रेना है। स्ट्रोमा के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड तशरीफ ले आया। यहाँ पर फाइव कार्बन कंपाउंड ऑलरेडी प्रेजेंट था, आरयूबीपी रुबिस्को की मदद से इन दोनों ने रिएक्शन किया और एक सिक्स कार्बन कंपाउंड बन गया, जो कि हमारे पास बहुत ज्यादा अनस्टेबल था और टूट गया हमारे पास दो पीजीए के मालिक्यूल में, क्योंकि पीजीए थ्री कार्बन कंपाउंड है तो दो हमारे पास पीजीए बन चुके हैं। अब पीजीए जो है ये फर्स्ट स्टेप था आप लोगों का कार्बन फिक्सेशन यहां तक। अब ये पीजीए जो है ये हमारे पास इन दोनों की मदद से सेकंड स्टेप में रिडक्शन में इन दोनों की मदद से ये रिड्यूस हो जाता है पीजीएएल में और वाटर भी बन जाता है। अब पीजीएल को ये दोनों नाम भी हम कह सकते हैं जी थ्री पी मालिक्यूल। अब अल्टीमेटली क्या आप लोग कह सकते हैं कि carbon dioxide carbon dioxide is now fixed in the PGAL या G3P। Carbon dioxide is now fixed in the PGAL और G3P। अब PGAL क्या है, this is the second identified product, और ये हमारे पास क्या था PGA, this was the first identified product. याद रखना है इसका नाम, सही है। अच्छा जी, अब हमारा असल मकसद तो जी थ्री पी मालिक्यूल का बनाना नहीं है ना, हमारा मकसद तो ग्लूकोज को बनाना है। ग्लूकोज कैसे बनता है, देखो ये एक Dark Reaction जो है उसका रिडक्शन प्रोसेस यहाँ पर रन कर रहा था, जी थ्री पी मालिक्यूल बन रहा था। अब ऐसा तो नहीं है कि एक ही Dark Reaction चलता है, यहाँ पर कोई दूसरा भी जो है बहुत ज्यादा ये प्रोसेस तो बहुत ज्यादा प्रोसेस चलती है ना। तो carbon dioxide, R U B P, six carbon compound, six carbon compound टूट जाता है पीजीए में। अब पीजीए से फिर रिडक्शन के थ्रू जी थ्री पी बनता है। अब जी थ्री पी और जी थ्री पी ये दोनों क्या है, ये थ्री थ्री कार्बन कंपाउंड है। ये क्या है, ये भी थ्री कार्बन कंपाउंड है, ये भी थ्री कार्बन कंपाउंड है। अब ये थ्री थ्री कार्बन कंपाउंड बल्कि हमारे पास सिक्स कार्बन कंपाउंड ग्लूकोज बना रहा होता है। Six carbon compound C six H twelve O six. तो G three P, G three P से हमारे पास फाइनली क्या बन गया, ग्लूकोज, जो कि हमारा असल मकसद था Dark Reaction का, photosynthesis का, जो कि हमारा मकसद था photosynthesis का। photosynthesis का मकसद क्या होता है, ग्लूकोज को बनाना। ग्लूकोज कैसे बनता है आप लोगों ने अभी देख लिया। अच्छा जी, अब आप लोग को तो ये बात समझ आ गया कि हमारे पास एंड द एंड जो है हमारे पास क्या बन गया, ग्लूकोज बन गया, जो कि हमारा असल मकसद था photosynthesis का। photosynthesis का असल मकसद क्या होता है, ग्लूकोज को बनाना होता है। कैसे बनाता है, पूरी की पूरी आप लोगों ने light reaction पढ़ी, फिर Dark Reaction के रिजल्ट में एक Dark Reaction ने जी थ्री पी बना दिया, दूसरे Dark Reaction ने बना दिया, दोनों G three P G three P यानी कि three carbon compound three carbon compound मिलकर ग्लूकोज बना रहा होता है। लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज होता है कि ये जो आर यू बी पी है, R U B P which is present in the stroma, Which is present in the stroma. अगर ये कंटिन्यूअसली इसी तरह Dark Reaction में यूज होता है, यूज होता है, तो क्या ये आरयूबीपी जो है ये खत्म नहीं हो जाएगा? So this is a question. और इसके लिए हम जो है लास्ट में हमारा लास्ट स्टेप क्या होता है, रीजनरेशन ऑफ आरयूबीपी, कि ये आरयूबीपी हमारे पास दोबारा कैसे रिसाइकल होता है और ये खत्म नहीं होता। वह है रीजनरेशन ऑफ आरयूबीपी जो कि लास्ट स्टेप है Dark Reaction का।